अच्छा भाई, हम लोगों ने आज करना है basically digital signature and digital certificate. कोशिश करते हैं इसको ख़त्म कर लें। Digital signature and digital certificate आज ये हम लोगों ने करना है बेसिकली। चलो भाई, लास्ट टाइम हम लोगों ने प्रोटोकॉल्स किए थे और एसएसएल और टीएलएस। उसके बाद नहीं नहीं फ़ारूक अभी ऐसे में रीस्टार्ट किया तो अभी अभी स्टार्ट हुआ है, सही है। अच्छा, इसको आज हम वही अपने टेढ़े तरीके से पढ़ेंगे थोड़ा, और बर्दाश्त कर लेना जिसको हज़म ना हो, और जिसको हज़म हो जाए तो बेहतरीन है। ऐसे थोड़ा बहुत इसमें बस मैं इसमें थोड़ी लंबी इसलिए कर रहा हूँ क्योंकि आप लोगों को कॉन्सेप्ट जो है वो रिलेट कर पाओ, बस इस वजह से। ऐसे याद करने का कंटेंट वैसे ही आप लोगों के पास बहुत है, तो आप लोगों के लिए आसानी है अगर इसको थोड़ा बहुत याद कर पाओ ईजीली। सही है, वही सेम पुरानी एग्जाम्पल हमारी जो थोड़ा बहुत हमारे अपने प्यारे से करेक्टर। नहीं नहीं, आप उस नहीं जाएंगे। शेख रशीद भाई, यहाँ पे कोई ऐसा तो नहीं पॉलिटिकल वाला कोई अ, शेख रशीद रख देते हैं क्या वो तो आप लोग, या भाई अपने पुराने ही रखते हैं, पुराने वाले अच्छे थे। हाँ पुराने वाले ही हैं। ये थे हमारे फरजाद बाजी। हाँ वही मैं इसीलिए। एंड वी हैव आवर कारी साहब। <laughs> मिसबा देखते हैं इंशाल्लाह। और ये हमारे हैं फर्रुख साहब।
चलो हमजा रख लेते हैं। थोड़ा बहुत चेंज करते हैं। ये हमजा हो गया और वो फरजाद बाजी हो चुकी है। सही जी? कारी साहब। नहीं नहीं, हमजा और फरजाद सही रहेगा। चलो यार। Let's let's change it a bit. ये है भाई हमारे हमजा। और ये हैं। या फिर वो कारी साहब से रिलेट नहीं कर पाएँगे ना। नहीं नहीं नहीं। चलो उल्टा कर लेते हैं। That would work ये है हमजा। और ये कारी साहब हो गए। अब सही है। चलो। अच्छा और इनके पापा कौन है भाई? हमजा के पापा का नाम फरजाद को पापा बना देते हैं। या अब्बा ही रख देते हैं यार, इतना लंबी नहीं करो था वैसे ही टाइम नहीं है। ये है जी हमजा के अब्बा। चलो अब सुनो। फरजाद पढ़ ले भाई। चलो जी डिजिटल सिग्नेचर और डिजिटल सर्टिफिकेट समझना है। अब हमारे पास दो कैरेक्टर्स हैं we have Hamza and we have कारी साहब। अब इन दोनों को हम लोगों ने थोड़ा बहुत समझना है कि मसला क्या है और क्या चीज़ हम इससे समझ सकते हैं, इसको कैसे रिलेट करना है, वो देखो जी। अच्छा हम ज़रा सबसे पहले बात करेंगे एक प्रॉब्लम के ऊपर। प्रॉब्लम क्या है और फिर उसका सोल्यूशन है डिजिटल सिग्नेचर, सही है? एक second, let me draw some things, copy कर लेते हैं, वो ज़्यादा बेहतर रहेगा। खूबसूरत सा लव लेटर हमारा। मुझे दो मिनट दो बस, इसको हम पहले कर लें। There's a letter that Hamza has written for Qari Sahab. <laughs> चलो, अब सुनो। अब इसको समझते हैं डिजिटल सिग्नेचर को, क्या प्रॉब्लम आ रही है हमें, उस चीज़ को समझते हैं। देखो डिजिटल सिग्नेचर और डिजिटल सर्टिफिकेट समझ रहे हैं इसकी प्रॉब्लम हमारे पास वही दे, वही सो, वही दो सेम कैरेक्टर्स हैं we have Hamza and we have कारी साहब। अब हम लोगों ने देखना यह है कि कहानी कुछ ऐसी है कि हमज़ा और जो कारी साहब हैं, वो दोनों एक दूसरे से मोहब्बत करते हैं, सही है? लेकिन अभी तक किसी ने कन्फेस नहीं किया एक तरीके से। हमज़ा और कारी साहब ने दोनों ने अभी तक कन्फेस नहीं किया है। तो मेन मसला क्या आ रहा है कि अब किसी न किसी ने एक अपनी जो है अच्छा अच्छा जनाब भाई। अब सुनो। अब मसला क्या है? नाउ द प्रॉब्लम इज़ कि हमज़ा भाई ने एक लेटर तैयार किया है। अब वो लेटर तैयार करने के बाद लेटर तैयार किया, सब चीज़ें कर ली। अब वो बेसिकली सेंड कर रहे हैं, सब चीज़ें उसने अपनी अप्लाई की, जिसमें उन्होंने एसिमेट्रिक इंक्रिप्शन सब चीज़ें प्रॉपर की हैं। उसने अपनी एक तरीके से कारी साहब की जो पब्लिक की है उसको ले लिया। पब्लिक की को लेने के बाद बेसिकली उसने क्या किया है, यहाँ पे पब्लिक की से उसने इसको इनक्रिप्ट किया है। वही सेम पूरा कॉन्सेप्ट उसने सेम अप्लाई किया है। कौन सा? जो हमने एसिमेट्रिक इंक्रिप्शन वाला पढ़ा था। लेकिन अब एक मसला आ रहा है इसके अंदर। मसला क्या आ रहा है उसके बारे में बात करते हैं। बीच में हमारे पास बैठे हुए जी अब्बा जी। अब्बा जी ने क्या किया? अब्बा ने जो लेटर को पढ़ा, वो थोड़ा बहुत वो था कि आपका इनक्रिप्टेड था। इनक्रिप्टेड होने की वजह से अब्बा जी को कुछ समझ नहीं आ रहा था स्टार्टिंग के अंदर। कुछ ऐसा लिखा हुआ था। फॉर एग्जांपल सपोज करते हैं एल ओ वी ई अगर ये लिखा हुआ है तो उन्होंने इनक्रिप्ट करने के बाद ई वी ओ एल हो गया। क्या इसको देख के समझ आ रहा है कि क्या इसका डिक्रिप्टेड वर्जन क्या होगा? चैट पे यस या नो समझ आ रहा है? बिल्कुल ऐसे ही है। तो अब्बा जी को बेसिकली समझ आ गया कि आपका ये जो लिखा हुआ है बेसिकली वर्ड उसका मतलब क्या है। अब्बा जी को बेसिकली चढ़ी यहाँ पे। Let's write some more things. अब्बा ने जे अब्बा जी ने जब इनक्रिप्टेड लेटर को पढ़ा तो उनको हुआ शक कि भाई यहाँ पे कुछ कार्रवाई चल रही है और ये ईवोल लिख के ना हमें बनाया जा रहा है। तो अब उन्होंने क्या किया, अब्बा जी को चढ़ी शरारत, सही है जी। उन्होंने, हमारे प्यारे अब्बा जान ने, ही क्रिएटेड अ न्यू लेटर। तो इसके नोट्स कैसे बनाए, छोड़ दो भाई। Let's see, he basically created a new letter which was a hate letter.
और उसको prepared a hate letter and threw that love letter in bin. इस कहानी को वापस से करेंगे, थोड़ी बहुत चीज़ें अभी फ़िलहाल फ्लो में नहीं है। प्रिपेयर करने के बाद इन्होंने, अब्बा जी ने ये लेटर भेजा, किसको भेजा? हमारे कारी साहब को। Let me copy. नहीं नहीं। <laughs> सही है जी, अब देखते हैं। घर वाले देख रहे हैं ना ये नोट्स मेरे, कत्ल कर देंगे। Send this letter. हाँ सब कर रहा हूँ, रुक जाओ रुक जाओ, पहले एक दफ़ा तैयार हो जाए। हाँ हाँ रुक जाओ Ahmed. Send this letter as as Hamza to Qari साहब। अब जो हमारे हमजा भाई थे, अच्छा एक दफ़ा पूरी कहानी तैयार हो जाए फिर इसको एक दफ़ा फ्लो में समझेंगे। अभी फ्लो थोड़ा बहुत आउट हो रहा है, बात करते हैं। हम्म। <laughs> चलो अब आओ वापस पूरी कहानी पे।
तो हमारे पास दो कैरेक्टर थे basically we have Hamza and we had कारी साहब। इन दोनों का आपस में थी मोहब्बत। अब सीन क्या था कि किसी ना किसी ने कन्फेस करना था तो हमज़ा भाई ने एक लेटर तैयार किया। लेटर तैयार करने के बाद उसमें कुछ ऐसी चीज़ें थी जिसकी वजह से अब अब्बा जी को हमारे एक तरीके से हो गया शक कि भाई ये इनक्रिप्टेड लेटर तो है, इस पर देखो ईवॉल अगर लिखा हुआ है तो हमें समझ आ रही है थोड़ा बहुत कि हम लोगों के पास एक तरीके से ये थोड़ा कार्रवाई चल रही है। तो अब्बा जी को बेसिकली चढ़ी शरारत, उन्होंने क्या किया, एक नया लेटर बनाया। नया लेटर बनाने के बाद ही basically prepared a hate letter और उसके बाद जो उसका लव लेटर था, जो उसने एक तरीके से हमज़ा ने क्रिएट किया हुआ था, उसको उठा के उन्होंने कहाँ पे फेंक दिया, साइड पे किया और उन्होंने एक हेट लेटर बना के सेंड कर दिया एज हमज़ा टू कारी साहब। कारी साहब को सेंड किया, सेंड करने के बाद अब यहाँ पे कुछ समझ नहीं आ रहा, किसको समझ नहीं आ रहा, कारी साहब को ये समझ नहीं आ पा रहा कि ये जो लेटर आया है ये भाई, उसको तो ये लग रहा है कि ये हमज़ा ने लेटर सेंड किया। दोनों कंफ्यूज, हमज़ा साहब बिल्कुल ही उदास, डिप्रेशन के अंदर। तो बेसिकली हमारे अब्बा जान rock and we had our Hamza साहब शौक। अब इसकी प्रॉब्लम को समझते हैं और इसका सोल्यूशन को समझते हैं। मेन जो चीज़ हम लोगों ने इस इतनी लंबी करने के बाद समझी है वो ये है, अब्बा जी studied from Papersdock. The receiver, the receiver cannot, गौर से सुनना, cannot make sure that the data, that the message slash data is altered. ये हमारे पास बेसिक प्रॉब्लम आ रही है। चलो फिर कहानी को देखते हैं एक दफ़ा और वापस से अपनी प्रॉब्लम को रिलेट करते हैं। मेन प्रॉब्लम क्या आ रही थी कि अब्बा जी ने क्या किया था यहाँ पे कि ही बेसिकली जो उसका लेटर था, जो उसका कंटेंट था, किसका, हमज़ा का, उसको उन्होंने साइड पे किया। साइड पे करने के बाद उन्होंने एक नया लेटर तैयार किया। नया लेटर तैयार करने के बाद उसको एज हमज़ा सेंड कर दिया टू कारी साहब। अब कारी साहब के पास ये ऑथेंटिकेशन नहीं है, ये वेरिफिकेशन का क्राइटेरिया उनके पास मौजूद नहीं है कि वो चेक कर पाएँ कि ये मैसेज ऑल्टर हुआ है या नहीं। वो तो सिर्फ अपने शक में चले गए और उनका दिल माशाल्लाह से टूट चुका है। सही है। तो मेन प्रॉब्लम क्या आ रही है हम लोगों को? मेन प्रॉब्लम बस इतनी सी है हम लोगों के पास कि हम लोगों को ये नहीं पता चल सकता कि अगर हम एसिमेट्रिक इंक्रिप्शन भी इस्तेमाल कर रहे हैं तो we never know कि आपका जो मैसेज है या डाटा है वो ऑल्टर हुआ है या नहीं हुआ। अब इस प्रॉब्लम का सोल्यूशन को हम लोग कहते हैं डिजिटल सिग्नेचर। सही है। अब इसकी थोड़ी बहुत रियलिस्टिक एग्जांपल मैं आप लोगों को देता हूँ। हम लोगों ने जितनी लंबी करनी थी वो कर ली।
रियलिस्टिक अप्रोच ये है कि रियलिस्टिक एप्लीकेशन ये है डिजिटल सिग्नेचर की। फॉर एग्जांपल मैंने एक ऑर्डर क्रिएट किया है, सही है? ऑर्डर क्रिएट किया मतलब मैंने गया दराज पे और सपोज़ करते हैं कि मैं गया बटरफ्लाई की वेबसाइट पे। बटरफ्लाई की वेबसाइट मतलब टेबल टेनिस के इक्विपमेंट्स मिलते हैं वहाँ पे। मैंने पूरा ऑर्डर तैयार किया अपना, तकरीबन मुझे पड़ गया तीन लाख का सामान है वो। जूते, रैकेट्स, रबर्स सब मिला के तीन से चार लाख का सामान बन गया। अब बनने के बाद एड्रेस डाला मैंने अपना कि भाई गुलशन जो भी डाला एड्रेस एड्रेस मैं बता नहीं रहा। तो एड्रेस डालने के बाद we basically did what address डालने के बाद हम लोगों ने क्या किया? अपनी कॉस्ट अपनी क्रेडिट कार्ड इन्फॉर्मेशन सब चीज़ें डाल दी। क्रेडिट कार्ड से मेरे पैसे कट चुके हैं। कटने के बाद वी बेसिकली डिड व्हाट हमने एड्रेस उसको सेंड कर दिया, अपना ऑर्डर जा चुका है मेरा। ऑर्डर जा चुका है। अब उसके बाद क्या हुआ कि जो तीसरा बंदा था, जो कि हमारे हैकर थे, जो इस सिनेरियो में अब्बा जी हैं, उन्होंने क्या किया? उस ऑर्डर को लिया। एक्चुअल ऑर्डर को उन्होंने साइड पे किया। साइड पे करने के बाद जो उन्होंने नया ऑर्डर प्रिपेयर किया, नए ऑर्डर में उन्होंने एड्रेस चेंज कर दिया। पेमेंट मेरी कट चुकी थी, एड्रेस चेंज हो चुका है। अब जो मेरा, जो मैं, मैंने पेमेंट की थी, जो मेरे घर पे रिसीव होना था, वो बेसिकली अब किसी और के घर पे जाके डिलीवर हो रहा है। क्यों? अब जो बेसिकली जो आ, हम लोगों के सेलर थे, जो इस सिनेरियो में हमारे पास बटरफ्लाई हैं, अब उनको ये कैसे पता चलेगा कि ये ऑर्डर जो है ये बीच में ऑल्टर हुआ है या नहीं ऑल्टर हुआ? तो इस कॉन्सेप्ट में, इस जगह पे, इस सिनेरियो पे we will use the concept of digital signature. Problem समझ आ गई? यस या नो चैट पे जल्दी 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 चैट पे। प्रॉब्लम बस इतनी सी है कि जो सेंडर है ना, आपका ऑर्डर ऑल्टर कौन करेगा? जो थर्ड पर्सन है, जो आपका एक तरीके से सेंडर है और जो रिसीवर है, उनको अश्योरिटी चाहिए होती है कि सपोज करते हैं इसको थोड़ा बहुत और डिफरेंट तरीके से समझते हैं। ये हमारे सेलर है और ये परचेजर है, सही है। ये बेसिकली आपका कस्टमर है यहाँ पे, and we have our seller. हमने एक ऑर्डर तैयार किया, ऑर्डर तैयार करने के बाद सब चीज़ हो गई। इसमें एड्रेस लिखा हुआ है मेरा एक्स वाई जी, सही है, ये मेरा एड्रेस लिखा हुआ है। मैंने यहाँ पे अपनी, मैंने क्रेडिट कार्ड से अपनी पेमेंट भी कर दी, सब चीज़ हो चुकी हैं। अब ये मैं डाटा सेंड कर रहा था और रास्ते में हमारे हैकर साहब मौजूद थे। इन रास्ते में उन्होंने क्या किया, इस डाटा को बेसिकली कैश किया। कैश करने के बाद इस ऑर्डर को उन्होंने किया साइट पे, साइट पे मतलब बिन के अंदर। बिन करने के बाद उन्होंने अपने ऑर्डर के अंदर सेम ऑर्डर था, बस उन्होंने एड्रेस चेंज कर दिया वाई।
X Z और इस ऑर्डर को सेंड कर दिया टू सेलर कस्टमर के थ्रू। सही है? एड्रेस चेंज हो चुका है। अब आपका जो सेलर है वो बेसिकली डिलीवर करेगा to X Y Y X Z. तो मसला क्या आया? सेलर को ये पता नहीं है कि बीच में ऑल्टरेशन हुई है या नहीं हुई। सही है? बट डेटा वाज इनक्रिप्टेड। हाँ, डेटा इनक्रिप्टेड हो या ना हो उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। क्यों फ़र्क नहीं पड़ रहा? क्योंकि हम एक नया चीज़, एक नई चीज़ एक तरीके से क्रिएट कर रहे हैं, इस वजह से। समझ आई? प्रॉब्लम समझ आ गई तो हम सोल्यूशन पे बात करेंगे। अगर प्रॉब्लम ही क्लियर नहीं है तो फिर फ़ायदा नहीं। सबका जवाब आना चाहिए, जल्दी से एक दफ़ा चैट पे जवाब दे दो सब। प्रॉब्लम क्लियर है? जल्दी जल्दी चैट पे यस या नो। भाई जाग जाओ जल्दी। सर ऑल्टर कैसे किया? भाई नया एक वो बना दिया ना, नया लेटर तैयार किया, पब्लिक की हमारे पास सेलर की मौजूद है, हमने उससे वापस से उसको इनक्रिप्ट कर दिया। बिल्कुल अब्दुल्ला ऐसे ही है। सर ऑल्टर कैसे किया? सही हो गया। सर रिसीवर को नहीं पता चलेगा या सेंडर को? दोनों को नहीं पता चलेगा कि भाई बीच में ऑल्टरेशन हुई है या नहीं हुई है। की लीक होने से कोई फर्क नहीं पड़ा, पब्लिक की और फिर सेलर तो सबको नोन है ना, डिक्रिप्ट करने की जरूरत ही नहीं है। इरमिश डिक्रिप्ट हम नहीं कर रहे, हम पूरा लेटर एज इट इज़ उठा के, पूरा जो हमारा ऑर्डर है उसका एज इट इज़ उठा के हमने साइड पे कर दिया। हमने एक नया ऑर्डर तैयार किया, उसमें एड्रेस चेंज किया और अब सेलर को एक तरीके से पता ही नहीं कि ये बीच में ऑल्ट्रेशन हो चुकी है। चलो एक दफ़ा और समझो इसको, पूरे सिनेरियो को फिर समझते हैं। अब हमारे पास कस्टमर है and we have our seller. Customer ने अपना ऑर्डर तैयार किया है, उसको इनक्रिप्ट किया है। इनक्रिप्ट किस चीज़ से किया ज़रा ये बताना, चैट पे जवाब। इनक्रिप्ट किस चीज़ से किया कस्टमर ने? पब्लिक की से ऑफ सेलर, सही है, यहाँ तक तो कोई मसला नहीं होना चाहिए। अब ये कस्टमर ने अपना जो भी ऑर्डर था उसको सेंड कर रहा था, बीच रास्ते में वी हैड अवर हैकर साहब। हैकर साहब ने इस डेटा को पकड़ा जो ऑर्डर था उसका। अब उसे फ़र्क नहीं पड़ता, उसको कंटेंट नहीं देखना। अब उसने कंटेंट नहीं देखना, अब उसने क्या किया, इस पूरे ऑर्डर को उठा के साइड में बिन के अंदर उसको फेंक दिया। सही है, नया ऑर्डर तैयार किया, एड्रेस को चेंज किया, Y X Z address change किया, इसको वापस से इनक्रिप्ट किया। इनक्रिप्ट किससे करेगा? चैट पे जवाब। कस्टमर ने किससे इनक्रिप्ट किया था?
कस्टमर ने जिससे इनक्रिप्ट किया था वही सेम चीज़ सेलर की पब्लिक की तो सबके पास होती है, सही है। तो अब एक तरीके से हमारे जो हैकर साहब थे उन्होंने वापस से इसको इनक्रिप्ट किया by using the public key of seller और इसको आगे बढ़ा दिया सेलर के पास। अब सेलर साहब को बस ये लग रहा है कि ये डाटा कस्टमर की तरफ से आया, पेमेंट हो चुकी है। अब इन्होंने कोई वेरिफिकेशन मेथड नहीं है अभी फ़िलहाल हमारे पास सिनेरियो में, तो इन्होंने सेलर साहब ने डाटा उठाया, ऑर्डर उठाया और जाके डिलीवर कर दिया वाई एक्स जेड पे। कस्टमर साहब मुंह देख रहे हैं कि मेरा ऑर्डर कहाँ पर है। अब कोई प्रॉब्लम, मेन इशू समझ आ रहा है कि डिजिटल सिग्नेचर के अलावा अगर नहीं होता हमारे पास तो एक तरीके से आपका प्रॉब्लम क्या आ रही है। अच्छा चलो इसको ऐसे भी समझ नहीं आता, वैसे मुझे उम्मीद नहीं है, लेकिन अगर समझ नहीं आता तो इसको नॉर्मल सिग्नेचर की तरह समझ लो। एक डॉक्यूमेंट है, तुमने उस डॉक्यूमेंट को उठाया, सपोज करो आ, मेरे गाड़ी के कागजात हैं, वो तुमने उठाए और वो तुमने जाके किसी नए बंदे को गाड़ी बेच कर आ रहे हो तुम, सही है। अब जब तक तुमने उस लेटर को जाके जो मेरे कागजात थे गाड़ी के वो दूसरे बंदे को दिए हैं, अब उसके पास वो एक चीज़ चेक करेगा, क्या इस कागजात पर, क्या इन पेपर्स पर दो जो ओनर है उसका सिग्नेचर मौजूद है या नहीं। तो जो सिग्नेचर होता है वो बेसिकली ऑथेंटिकेट कर रहा होता है कि हाँ भाई जिस बंदे ने भेजा ये उसी का सिग्नेचर है। यहाँ तक कोई मसला? अब बात करते हैं इसके सोल्यूशन पे। प्रॉब्लम क्या आ रही थी, हमारे जो अब्बा जी ने लेटर चेंज किया था, ऑल्टर किया था, वो कारी साहब को एक तरीके से अश्योरिटी नहीं हो पा रही थी कि ये बीच में लेटर चेंज हुआ है या नहीं हुआ। चलो अब इसके सोल्यूशन के ऊपर बात करेंगे। चलो जी, let's talk about the solution. एक सेकेंड, सॉल्यूशन। चलो अब इसके सॉल्यूशन को समझते हैं। सुकून सुकून से करवा रहा हूँ। प्रॉब्लम कौन सी डिस्कस करें, जो ऊपर वाली प्रॉब्लम थी हमारे पास, जो हमजा और कारी साहब की प्रॉब्लम है, इस चीज़ को समझते हैं, इस तरीके से समझते हैं इसको। चलो जी, we will use the concept of, concept कौन से इस्तेमाल करेंगे, हैशिंग एल्गोरिथम। पहले मैं इसको डायग्राम के थ्रू समझा रहा हूँ और फिर मैं इसको लिखवाऊंगा। हैशिंग एल्गोरिथम। अच्छा, हैशिंग एल्गोरिथम सबको याद है, फाइल ऑर्गेनाइजेशन एंड एक्सेस का चैप्टर है हैशिंग एल्गोरिथम।
Any issues with that? किसी को कोई मसला हैशिंग एल्गोरिथम्स में? हैशिंग एल्गोरिथम्स क्या होते हैं एक दफ़ा रिवाइज करवाता हूँ। हैशिंग एल्गोरिथम बेसिकली आपके मैथमेटिकल एल्गोरिथम्स होते हैं जो कि हम लोगों के डेटा को देख के सब एक इस चीज़ पे फोकस रखना, जो भी डेटा होता है उसके मुताबिक एक तरीके से हैश की प्रोड्यूस हो रही थी। सही है, डेटा के मुताबिक आपकी हैश की प्रोड्यूस होती थी। सही है, अब हम लोगों ने इसका कॉन्सेप्ट इस्तेमाल करना है। We will use the concept of hashing algorithm. अब होगा क्या, पूरे स्टेप्स देखो यहाँ पे। We have Hamza over here जिसका लेटर था, wait a minute, not this one, this one, हाँ ये चाहिए हमें। हाय मेरे खुदा, अब इसका सोल्यूशन देख रहे हैं। We will now see the concept of digital signature. सही है, अब हमजा भाई जो हैं हमारे पास, उन्होंने क्या किया, उन्होंने जो लेटर तैयार किया था उन्होंने उस लेटर को बेसिकली एक हैशिंग एल्गोरिथम के अंदर डाला। अच्छा, हमारे जो कारी साहब थे और हमजा साहब थे, उन्होंने आपस में बात कर ली थी। इन दोनों ने आपस में बात की थी म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग की वजह से कि हम लोग जो आपका हैशिंग एल्गोरिथम इस्तेमाल करेंगे वो होगा फोल्डिंग। सही है, फोल्डिंग जो था हम लोगों का हैशिंग एल्गोरिथम हम लोगों ने स्टडी किया हुआ है अपने फाइल ऑर्गेनाइजेशन एंड एक्सेस में, थोड़ा बहुत रिलेट करने में आसानी हो जाएगी। सही है, हमजा और कारी साहब ने बेसिकली एक तरीके से म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग की वजह से उन्होंने एक आ, पहले से फैसला कर लिया कि हम लोग अपना हैशिंग एल्गोरिथम इस्तेमाल करेंगे फोल्डिंग। सही है जी। स्टेप नंबर वन, हमजा भाई ने क्या किया, उस लेटर को लिया, लेटर को हैशिंग एल्गोरिथम के अंदर डाला। Let me write it over here, hashing algorithm. Hashing algorithm के अंदर डालने के बाद लेट्स सी क्या प्रोड्यूस होगा। इस डेटा के मुताबिक, गौर से सुनना, इस डेटा के मुताबिक एक की क्रिएट होगी जिसको हम लोग क्या कहेंगे, we will call it hash key.
सही है? अभी तक क्या हुआ है? हमजा ने जो लेटर तैयार किया था, उसने उसको फोल्डिंग हैशिंग एल्गोरिथम के अंदर डाला। हैशिंग एल्गोरिथम डालने के बाद उसने एक हैश की को प्रोड्यूस किया। हैश की आ गई है उसके पास। अब हैश की को क्या करेगा? हैश की को वो इनक्रिप्ट करेगा। इनक्रिप्ट किससे करेगा? अब यहाँ पे चीज़ गौर से सुनना। ऐसी कौन सी की है, सब गौर से सुनना, ऐसी कौन सी की है जो कि अश्योरिटी करवा सकती है कि ये की सिर्फ़ और सिर्फ़ हमजा के पास हो सकती है और किसी के पास नहीं हो सकती। चैट पे जवाब। पूरा लिखो, प्राइवेट की किसकी? प्राइवेट की ऑफ़ हमजा एक ऐसी की है जो कि सिर्फ़ और सिर्फ़ हमजा के पास हो सकती है और किसी के पास नहीं हो सकती। सही है? ये हमारी कंफर्मेशन है कि भाई प्राइवेट की ऑफ़ हमजा किसी और के पास नहीं हो सकती, किसी के पास उसका एक्सेस नहीं है सिवाय हमजा के। सही है? तो उसने हैशिंग एल्गोरिथम से जो एक हैश की प्रोड्यूस की थी, उसने उस हैश की को इनक्रिप्ट किया by using what by using private key of Hamza. Hamza ने अपनी प्राइवेट की से उसको इनक्रिप्ट किया। यहाँ तक कोई मसला? अहमद ज़रूरी नहीं है कि प्राइवेट की डीक्रिप्ट करे, ज़रूरी नहीं है। पेयर्स इस्तेमाल हो सकते हैं। जो चीज़ पब्लिक की से इनक्रिप्ट होगी, उसको डीक्रिप्ट प्राइवेट की करेगी। जो चीज़ प्राइवेट की से इनक्रिप्ट होगी, उसको डीक्रिप्ट क्या करेगा? अभी कॉन्सेप्ट खत्म होने से फिर सवाल करना। हाँ इससे इससे रिलेटेड कॉन्सेप्ट से सवाल बाद में होंगे, सही है? वापस आते हैं। हमजा भाई ने जो लेटर तैयार किया था, हमने उसके हैशिंग एल्गोरिथम में डाला। हमजा ने उसके हैशिंग एल्गोरिथम में डालने के बाद एक हैश की प्रोड्यूस की। हैश की प्रोड्यूस करने के बाद उसको इनक्रिप्ट किया। आवाज़ क्लियर है सबको? ये अभी भी लैग हो रही है। राइट यार। अब सही है? अब सही है, अब सही है, अब सही है। हाँ मैंने चेंज कर दिया नेट। चलो, वापस से कहानी सुनो। रुक जाओ रुक जाओ रुक जाओ। हमजा भाई ने जो लेटर तैयार किया था, उसको उन्होंने डाला हैशिंग एल्गोरिथम में। हैशिंग एल्गोरिथम में डालने के बाद एक हैश की प्रोड्यूस की। उस हैश की को सपोज़ कर लेते हैं, हमारे पास हैश की आ रही है फाइव एफ़ सही है? एक रैंडम एग्जांपल ले लेते हैं। इस कंटेंट को देख के जो हैश की प्रोड्यूस हो रही है वो है फाइव एफ़ अब फाइव एफ़ बेसिकली उसको इनक्रिप्ट किया, इस फाइव एफ़ को इनक्रिप्ट किया by using what private key of Hamza. जो सेंडर होता है वो अपनी प्राइवेट की से उसको इनक्रिप्ट करता है। सही है? अब हमारे पास दो चीज़ें हमारे पास कौन कौन सी दो चीज़ें? We have our letter encrypted letter.
अच्छा ये बताना जरा मुझे इंक्रिप्टेड लेटर लेटर जो है वो किस चीज़ से इंक्रिप्ट होगा? Hash key was itself encrypted बिल्कुल ऐसे ही है। हैश की को हम लोगों ने इंक्रिप्ट किया। इस हैश की को 5f को इंक्रिप्ट किया by using private key of Hamza ठीक है? अब देखो। अब हमारे पास दो चीज़ें अब हमारे पास दो चीज़ें कौन सी हैं? We have our encrypted letter जो लेटर है उसको तो ज़ाहिर सी बात है पब्लिक की से इंक्रिप्ट किया होगा ना। अब्दुल समी वही कॉन्सेप्ट है एसिमेट्रिक सिमेट्रिक वाला। आपके लेटर को हम लोगों ने एसिमेट्रिक इंक्रिप्शन मतलब public key of the receiver जो कि कारी साहब ने सिनेरियो में उससे इंक्रिप्ट किया है। इंक्रिप्टेड मैं लिख रहा हूँ, सब चीज़ें तुम लोग को लिख देता हूँ। Public key of receiver we have a encrypted letter जिसको हम लोगों ने इंक्रिप्ट किया है पब्लिक की से रिसीवर की। And we have another thing which is basically our hash key और उसको हम लोगों ने इंक्रिप्ट किया है। By private key of sender इस सिनेरियो में हमजा की प्राइवेट की। इन दोनों चीज़ों को कंबाइन करके we call it a digest इस चीज़ को हम लोग कहते हैं डाइजेस्ट कोई मसला? रुक जाओ रुक जाओ, अभी कॉन्सेप्ट खत्म हो जाए, फिर सवाल। बस मुझे ये बताओ डाइजेस्ट तक क्लियर है? हम लोगों ने अभी तक क्या किया है? हमने जो लेटर था हमजा ने उसको एक हैशिंग एल्गोरिथम के अंदर डाला है। एक हैश की प्रोड्यूस हुई है which is five F five F का हम लोगों ने इनक्रिप्ट किया हैश की को इनक्रिप्ट किया by using the private key of Hamza. सही है? अभी तक हम लोगों ने एक डाइजेस्ट क्रिएट किया है। अब मैं इस डाइजेस्ट को सेंड करूँगा किसके पास? हमारे कारी साहब जो बैठे हुए हैं यहाँ पे। अब हमने डाइजेस्ट को सेंड कर दिया कारी साहब के पास। अब देखो, हमने लेटर को वापस से डिक्रिप्ट किया। कॉपी एंड पेस्ट डिक्रिप्ट अच्छा अब जो कारी साहब हम उसको डिक्रिप्ट किससे करेंगे? चैट पे जवाब जल्दी। चैट पे जवाब जल्दी जल्दी थोड़ा बहुत चीज़ों को एक्टिव रहो यहाँ पे। जो हमारा लेटर इनक्रिप्टेड था, वो डिक्रिप्ट किस पब्लिक की? हेलो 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 सिर्फ़ लेटर की बात कर रहा हूँ। सिर्फ़ लेटर की बात हो रही है यहाँ पे।
Private key private key private key private key of कारी साहब, बेहतरीन। प्राइवेट की ऑफ़ रिसीवर देखो, चीज़ों को रिलेट करो ना। हम लोगों ने इनक्रिप्ट किससे किया था? पब्लिक की ऑफ़ रिसीवर से। तो उसको डिक्रिप्ट किससे करेंगे? प्राइवेट की ऑफ़ रिसीवर से। सही है? अब बात करते हैं हमारे पास लेटर आ चुका है डिक्रिप्टेड वर्जन है। अभी यहाँ पे अश्योरिटी नहीं है। किसको अश्योरिटी नहीं है? कारी साहब को अश्योरिटी नहीं कि ये जो लेटर है, ये हमजा नहीं भेजा है या नहीं। अब हम करेंगे क्या? We have another thing which is known as our hash key अब मुझे बताओ इस हैश की को हम लोग डिक्रिप्ट कैसे करेंगे? सेंडर की प्राइवेट की यार मोहम्मद, क्या हो गया मोहम्मद? फोकस तो करो। We had two things Mohammad focus करो यहाँ पे। कि हमारे पास दो चीज़ें थी। हमारे पास एक लेटर था जिसको हम लोगों ने इनक्रिप्ट किया था पब्लिक की ऑफ़ रिसीवर से। और हमारे पास एक हैश की थी जिसको हम लोगों ने इनक्रिप्ट किया था प्राइवेट की ऑफ़ सेंडर से। तो दो अलग अलग चीज़ें ना। तो हमने लेटर को डिक्रिप्ट किया है by using the private key of receiver क्योंकि उसको इनक्रिप्ट किया था by using the public key of receiver Mohammad, अब समझ आया? दोनों को अलग अलग की से हम लोग कर रहे हैं। और जो हमारी हैश की थी, उसको हमने इनक्रिप्ट किया था प्राइवेट की ऑफ़ सेंडर से। तो अब मुझे ये बताओ, जब कारी साहब उसको डिक्रिप्ट करेंगे, अब जब उसको हैश की को डिक्रिप्ट करेंगे तो किस चीज़ से करेंगे? पब्लिक की ऑफ़ हमजा से। बेहतरीन जवाब। Decrypt by using public key of Hamza. चलो, यहाँ तक हम लोगों ने अब तक कंटेंट कर लिया लेकिन अभी तक हमें, अहमद अभी ख़त्म नहीं हुआ है कॉन्सेप्ट ख़त्म नहीं हुआ है। अभी तक हम लोगों को यहाँ तक अश्योरिटी नहीं है कि क्या ये हमारे पास लेटर ऑथेंटिक है या नहीं, इस चीज़ पे हमें फोकस करना है। हमें फोकस कैसे करना है, अब यहाँ पे देखना। दोनों ने मिलके, हमारे हमजा भाई और हमारे कारी साहब ने दोनों ने मिलके एक चीज़ सेट की थी और उन्होंने क्या चीज़ सेट की थी कि हम लोग यूज़ करेंगे फोल्डिंग का हैशिंग एल्गोरिथम। सही है? अब हमारे पास एक हैश की मौजूद है और हमारे पास क्या चीज़ मौजूद है? We have the letter itself. अब हमारे कारी साहब क्या करेंगे? कारी साहब will also use the same hashing algorithm. जो उनके पास नया लेटर, उनके पास जो लेटर रिसीव हुआ है, उस लेटर को वो हैशिंग एल्गोरिथम के अंदर डालेंगे। वही सेम हैशिंग एल्गोरिथम जो उन्होंने स्टार्टिंग के अंदर तय किया था कि हम लोग ये वाला फोल्डिंग इस्तेमाल कर रहे हैं। हैशिंग एल्गोरिथम में डालने के बाद कारी साहब अपनी एक हैश की प्रोड्यूस करेंगे। इसको नाम दे देते हैं हैश की न्यू। सही है?
अब वापस से स्टार्टिंग से आते हैं। हमारे पास एक लेटर था। लेटर को हमजा भाई ने क्या किया? हैशिंग एल्गोरिथम के अंदर डाला। दोनों ने एग्री किया था कि हम लोग फोल्डिंग इस्तेमाल करेंगे। हैशिंग एल्गोरिथम के अंदर डाला। हैशिंग एल्गोरिथम डालने के बाद we produced a hash key. Hash key जैसे ही प्रोड्यूस हो गई, इसको हमने इनक्रिप्ट किया by using the private key of Hamza itself. मतलब जो सेंडर है उसकी प्राइवेट की से हमने उसको इनक्रिप्ट किया। इनक्रिप्ट करने के बाद अब हमारे पास दो चीज़ें हो चुकी हैं। अब हमारे पास एक लेटर मौजूद है और हमारे पास एक हैश की मौजूद है। हमने जो लेटर था उसको वही एसिमेट्रिक इंक्रिप्शन वाला कॉन्सेप्ट, उसको इनक्रिप्ट किया पब्लिक की ऑफ द कारी साहब जो कि हमारे रिसीवर हैं, उसको हमने इनक्रिप्ट किया। बाकी हमारे पास हैश की मौजूद थी। हैश की को हम लोगों ने इनक्रिप्ट किया by using the private key of sender. Sender मतलब हमजा। हमजा ने अपनी प्राइवेट की से उसको इनक्रिप्ट किया। करने के बाद हमारे पास एक डाइजेस्ट तैयार हो चुका है। उस डाइजेस्ट को हमने सेंड कर दिया, कंप्लीट पूरे डाइजेस्ट को हमने सेंड कर दिया हमारे रिसीवर को, विच इज कारी साहब ओवर here. अब हमारे कारी साहब के पास दो चीज़ें मौजूद हैं, a decrypted version, a encrypted version of letter and encrypted version of hash key. अब कारी साहब ने उसको डिक्रिप्ट किया। डिक्रिप्ट किससे किया? लेटर को किससे डिक्रिप्ट किया? लेटर को डिक्रिप्ट किया गया by the, by using the private key of receiver, जो एसिमेट्रिक का, का जो कॉन्सेप्ट है। लेकिन हैश की भी मौजूद थी। हैश की को उन्होंने डिक्रिप्ट किया पब्लिक की ऑफ हमजा से, जो कि ऑलरेडी नोन होती है हर किसी को। अब हमारे पास एक हैश की मौजूद है जो कि डिक्रिप्टेड हुई हुई है। इसको मैं नाम दे देता हूँ डिक्रिप्टेड हैश की। एक मिनट बस कॉन्सेप्ट खत्म हो जाए फिर तुम लोग के सवाल लिखता हूँ मैं। ये हमारे पास एक डिक्रिप्टेड हैश की मौजूद है जो कि हमजा ने सेंड की थी, और हमारे कारी साहब ने जो लेटर था उसको अलग से सेपरेटली हैशिंग एल्गोरिथम के अंदर डाला है और उन्होंने भी एक नई हैश की प्रोड्यूस की है। आप सपोज करते हैं डिक्रिप्टेड हैश की आ रही थी फाइव एफ, जो हमारे कारी साहब ने जो हैशिंग एल्गोरिथम अप्लाई किया वो भी फाइव एफ आ रही थी। तो अगर हमारी इफ हमारी new hash key is equal to decrypted hash key, अगर दोनों हैश की बराबर हैं, दैट मींस कि देयर इज नो ऑल्टरेशन। अब फिर से सुनो, पूरी कहानी फिर से समझते हैं। हमारे पास रिलेट करो, चीज़ों को रिलेट करो और वापस से समझो, पूरा कॉन्सेप्ट फिर समझा रहा हूँ। हमारे पास एक लेटर था हमजा भाई के पास, उन्होंने उसको फोल्डिंग हैशिंग एल्गोरिथम के अंदर डाला। फोल्डिंग हैशिंग एल्गोरिथम, एक मिनट सवालों को बाद में पूरा एक कॉन्सेप्ट एक लास्ट दफ़ा समझा रहा हूँ, फिर जो सवाल हो उसको फिर हम देखेंगे एक एक इंडिविजुअली, सबके सवाल क्लियर करना बहुत ज़रूरी है यहाँ पे। चलो, हमारे पास एक लेटर था, हमजा के पास एक लेटर था, फॉर एग्जाम्पल ये लेटर है, उसने हैशिंग एल्गोरिथम के अंदर डाला, हमने स्पेसिफाई कर दिया कि हम फोल्डिंग इस्तेमाल करेंगे, सही है, फोल्डिंग हम लोग इस्तेमाल करेंगे हैशिंग एल्गोरिथम।
एक हैश की प्रोड्यूस की which is five F five F हमारी हैश की जब प्रोड्यूस हो चुकी है, हमने इस, अब हमारे पास दो चीज़ें हैं। कौन कौन सी दो चीज़ें? We have our letter and we have our hash key जो कि हमजा ने प्रोड्यूस किया ये हमजा की हैश की है। सही है? अब हम लोगों ने क्या किया? हमने लेटर को वही एसिमेट्रिक के कॉन्सेप्ट से मतलब उसकी जो पब्लिक की है रिसीवर की, उससे इसको इनक्रिप्ट किया। इनक्रिप्ट करने के बाद we had something else as well हमारे पास हमजा की हैश की भी मौजूद थी। हमने हमजा की हैश की को प्राइवेट की ऑफ़ हमजा से उसको इनक्रिप्ट कर दिया। फिर से सुनो हैश की ऑफ़ हमजा जो हमजा ने एक हैश की प्रोड्यूस की थी, उसको हमने इनक्रिप्ट किया प्राइवेट की से अपनी हैश की से मतलब अपनी प्राइवेट की से उसने उसको इनक्रिप्ट किया। इनक्रिप्ट करने के बाद इस दोनों चीज़ों को हम लोग कहते हैं डाइजेस्ट। अब हमने ये डाइजेस्ट सेंड कर दिया कारी साहब को। कारी साहब जो थे, अब उनके पास दो चीज़ें आई हैं। दो कौन कौन सी चीज़ें आई हैं? एक उसके पास, उनके पास एक तरीके से एक इनक्रिप्टेड लेटर मौजूद है और एक इनक्रिप्टेड हैश की मौजूद है जो हमजा ने सेंड की है। सही है? अब इन दोनों चीज़ों को डिक्रिप्ट करना है। लेटर को डिक्रिप्ट किया गया by using the concept of asymmetric encryption मतलब अपनी प्राइवेट की से कारी साहब ने अपनी प्राइवेट की को इस्तेमाल करते हुए उसको डिक्रिप्ट किया। अब उनके पास एक लेटर मौजूद है, सही है? अब उनके पास एक और चीज़ मौजूद है which is the hash key hash key कौन सी? जो हमजा ने भेजी थी। इस चीज़ को समझना, हैश की कौन सी? जो हमजा ने भेजी थी, सही है? अब हम लोगों ने एक हैश की थी जो कि हमजा ने भेजी थी, उसको डिक्रिप्ट करना है। ये इनक्रिप्ट हुई भी थी by using the private key of Hamza. तो इसको हम लोग डिक्रिप्ट करेंगे by using the public key of Hamza सही है? अब हमारे पास एक डिक्रिप्टेड हैश की है जो कि हमजा ने भेजी थी, ये वाली हैश की हमजा की है। अब हमने इसको भी फ़िलहाल साइड में रखा हुआ है, अभी हम इसको इस्तेमाल नहीं कर रहे, ये साइड पे रखी हुई है। जो हमारा डिक्रिप्टेड लेटर था ना, उस लेटर को कारी साहब ने सेम हैशिंग एल्गोरिथम के अंदर डाला। कौन सा सेम हैशिंग एल्गोरिथम? फोल्डिंग वाला। जो काम हमजा ने स्टार्टिंग में किया था ना, एक हैश की प्रोड्यूस की थी। अब वही सेम काम कारी साहब करेंगे ताकि दोनों की हैश कीज मैच हो सकें। अब इस चीज़ को समझते हैं। कारी साहब ने वही सेम लेटर हैशिंग एल्गोरिथम के अंदर डाला, एक नई हैश की प्रोड्यूस की। अब ये वाली जो हैश की प्रोड्यूस हुई है, ये हैश की कारी साहब की हैश की है। सही है? अब हम लोगों ने क्या किया, हमारी न्यू हैश की मतलब जो कारी साहब ने प्रोड्यूस की है और जो हमजा की हैश की थी, अगर ये दोनों हैश कीज बराबर हैं तो इसका मतलब ये है कि कोई भी ऑल्टरेशन नहीं हुई है। अच्छा अभी रुक जाओ, अभी सवाल नहीं। सही है? अब सपोज़ करते हैं कि बीच में बैठे हुए थे हमारे पापा जी। अब जब हमारे अब्बा जी बीच में बैठे हुए हैं, अब सपोज़ करते हैं उन्होंने क्या किया, उन्होंने इस लेटर को चेंज कर दिया। जब इस लेटर को चेंज किया सपोज़ करते हैं ये लेटर था, इसको उन्होंने चेंज किया। जब डाटा चेंज होगा ना, इस चीज़ को समझो, जब डाटा चेंज होगा, उसका मतलब ये कि अब्बा जी को एक चीज़ नहीं पता, क्या चीज़ नहीं पता? कि इन दोनों ने कौन सा हैशिंग एल्गोरिथम तय किया हुआ है। अब अब्बा जी को नहीं पता कि भाई फोल्डिंग हुआ हुआ है या नहीं हुआ हुआ, या सपोज़ कर लेते हैं ट्रंकेशन हुआ हुआ है या नहीं हुआ हुआ, अब कुछ नहीं मालूम। अब एक अंदाज़ा लगाएँगे, अब्बा जी हमारे एक अंदाज़ा लगाएँगे। सपोज़ कर लेते हैं अब्बा जी ने उसको फोल्डिंग ही इस्तेमाल किया, अब्बू ने एक तरीके से एक तुक्का मारा और उनको पता चल गया कि भाई फोल्डिंग इस्तेमाल करना है। अब फोल्डिंग इस्तेमाल करने का मतलब क्या है, इस चीज़ को समझो, लेकिन यहाँ पे कंटेंट चेंज हो चुका है, सही है, कंटेंट चेंज हो चुका है, इसका मतलब ये है कि उनकी जो हैश की आएगी, हैशिंग एल्गोरिथम बेसिकली कंटेंट के मुताबिक होता है। अब जो हैश की आएगी वो कंटेंट के मुताबिक आएगी, जब कंटेंट ही चेंज हो चुका है दैट मीन्स उसकी हैश की डिफरेंट हो जाएगी। ए एफ कर लेते हैं यहाँ पे इस सिनेरियो में। अब ये ए एफ हमारे पास पहुँची कारी साहब के पास। कारी साहब को पता था कि ये जो लेटर है हमारे पास, इस लेटर को जब मैं एक तरीके से डीक्रिप्ट करने के बाद हैशिंग एल्गोरिथम ऑफ फोल्डिंग में डालूँगा तो हमारी जो हैश की प्रोड्यूस होनी चाहिए वो सेम होनी चाहिए। लेकिन क्योंकि कंटेंट चेंज हो चुका है तो अब हमारे पास हैश की जो है वो एक तरीके से नहीं पता चलेगी एक दूसरे को। हमारी हैश की जो कि हमजा की थी और एक जो कारी साहब की थी वो दोनों सेम नहीं आएँगी, जिसकी वजह से हम लोगों का कंफर्म हो जाएगी यहाँ पे हम लोगों के बाद के बीच में ऑल्टरेशन हुई है। सही है। एक कॉन्सेप्ट मुझे अपना करेक्ट करने दो यहाँ पे, और वो ये है कि हमारे जो अब्बा जी हैं उनको ये नहीं पता कि हम लोगों ने कौन सा हैशिंग एल्गोरिथम इस्तेमाल किया है। सही है। फॉर एग्जाम्पल अब्बा जी ने ट्रंकेशन इस्तेमाल किया और कारी साहब ने फोल्डिंग इस्तेमाल किया, दोनों की कीज़ अलग अलग आएँगी। जब कीज़ अलग आएँगी दैट मीन्स कि कभी भी बराबर नहीं हो सकती। जब बराबर नहीं होंगी तो पता चल जाएगा कि यहाँ यहाँ पे बीच में ऑल्ट्रेशन हुई है। इरमिश वही मैंने इसीलिए इस चीज़ को करेक्ट किया कि अब्बा जी को ये मालूम नहीं है कि कौन सा हैशिंग एल्गोरिथम इस्तेमाल किया है। अब आप उसको एक डेटा पे फोल्डिंग इस्तेमाल करो, एक डेटा पे ट्रंकेशन इस्तेमाल करो, तो हैश कीज दोनों डिफरेंट आएँगी। इरमिश क्लियर है? इस इस कॉन्सेप्ट को भी क्लियर कर लो यहाँ पे कि अब्बा जी को ये नहीं मालूम कि कौन सा, हाँ अगर उन्होंने ये गेस कर लिया कि भाई सेम हैशिंग एल्गोरिथम है, अगर सपोज करो कि अब्बा ने गेस कर लिया कि फोल्डिंग ही इन लोगों ने इस्तेमाल किया होगा, तो फिर यहाँ पे मसला है। सही है, तो फिर यहाँ पे मसला आ जाएगा, दोनों की हैश कीज एक ही हो जाएँगी और फिर प्रॉब्लम आ जाएगी। लेकिन अगर उनको यही नहीं पता कि कौन सा हैशिंग एल्गोरिथम इस्तेमाल किया है, तो फिर हम लोग इजीली आइडेंटिफाई कर सकते हैं कि यहाँ पे ऑल्ट्रेशन हुई भी है।
ये तब होगा ना कि अब्बा जी ने लेटर को डिक्रिप्ट किया है। बिल्कुल लेटर को डिक्रिप्ट नहीं कर रहे ना, वो तो एक नया लेटर क्रिएट करते हैं। नया लेटर क्रिएट करना मतलब कंटेंट चेंज कर दिया। कंटेंट चेंज करने के बाद भी उनको ये नहीं मालूम कि भाई उसने कौन सा हैशिंग एल्गोरिथम इस्तेमाल किया था। अब सपोज करो उन्होंने गेस किया ट्रंकेशन, ट्रंकेशन उन्होंने इस्तेमाल किया, ट्रंकेशन से आपके पास ए एफ आपकी हैशिंग हैश की आ रही है। अब ये डाटा जब पहुंचेगा और इन दोनों ने, हमजा और कारी साहब ने एक तरीके से एक म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग के साथ उन्होंने तय किया पता कि हम लोग फोल्डिंग इस्तेमाल करेंगे। तो फोल्डिंग से हैश की आ रही थी फाइव एफ, तो फाइव एफ और ए एफ तो बराबर होती ही नहीं है। जब बराबर नहीं है दैट मीन्स कि ऑल्टरेशन हुई हुई है यहाँ पे। अब मुझे सब आ जाओ चैट पे, एक एक बंदा चैट पर आ जाए और जो सवाल है वो अभी पूछ ले। सर ये म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग कैसे होगी? बाय डिजिटल सर्टिफिकेट, ये अभी कॉन्सेप्ट समझते हैं। म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग मतलब डिजिटल सर्टिफिकेट जब एक्सचेंज करते हैं तो हम उसमें बताते हैं कि हम ये वाला हैशिंग एल्गोरिथम इस्तेमाल करेंगे। सो ये सब लिखवा दें, मैं लिखवा रहा हूँ। हाँ डिजिटल सर्टिफिकेट भी पढ़ते हैं। सब चैट पर आ जाओ। बिल्कुल बिल्कुल। ये पहले मैं इसको लिखवा दूं फिर सवाल पूछूं, क्या ख्याल है? बिल्कुल। अभी तो क्लियर है, हो सकता। अब देखो एक मिनट रुक जाओ, इसको पहले कॉन्सेप्ट को कंफर्म करते हैं। बस ठीक है, अब इसको लिख लो पहले, फिर जो सवाल हो उसके बाद हम लोग देख लेंगे उसको। सही है। सबसे पहला step, Hamza, let me use this, Hamza hashes the letter with with the agreed hashing algorithm। साथ साथ लिखते रहो, लिखने के बाद जो सवाल हो वो मुझसे पूछना। जो चीज़ एक्सप्लेन की है ये पूरा कॉन्सेप्ट इस चीज़ को मैं लिखवा रहा हूँ, जो सोल्यूशन इस चीज़ के बारे में बात करें। Hamza hashes the letter with agreed hashing algorithm, जो उन्होंने एग्री किया था, which provides hash key चलो ऐसे कर लो। Sender hashes the letter with agreed hashing algorithm which provides hash key. That hash key is encrypted with sender's hash key को किससे encrypt करेंगे? एक सेकंड देना। That hash key is encrypted with hash key को किससे encrypt करेंगे? Private key of sender बेहतरीन। With sender's private key. Abdullah समझने की ज़रूरत नहीं है ना। उन्होंने उस लेटर को उठाया। लेटर के कंटेंट को समझने की ज़रूरत नहीं है। उस लेटर को उठाया, लेटर को उठाने के बाद साइड पे बेन पे फेंक दिया। अब नया लेटर तैयार किया, उसको एक फिर से अपने तरीके से उन्होंने गेस किया वो जो था। नहीं, ये वो क्वेश्चन है। अच्छा ठीक है। <laughs> डिपेंड करता है भाई क्या लिखा हुआ उसमें। दैट हैश की नहीं, फिर समझ नहीं आएगा। अगर सिर्फ़ इंफॉर्मेशन चाहिए फिर समझ नहीं आएगा। क्यों समझ नहीं आएगा? क्योंकि इनक्रिप्टेड है। सिंपल कॉन्सेप्ट इनक्रिप्टेड वर्जन है ना। तो उसको डीक्रिप्ट करने के लिए, उसको समझने के लिए उनको क्या चीज़ चाहिए होगी, ये बताओ। वही एसिमेट्रिक का कॉन्सेप्ट उस कंटेंट को समझना है अगर तो उनको क्या चीज़ चाहिए होगी? ये बताओ क्या चीज़ चाहिए होगी उनको कंटेंट को समझने के लिए? एसिमेट्रिक इंक्रिप्शन है। इंक्रिप्शन हुई है by using the public key of the receiver उसको प्राइवेट की चाहिए होगी। अच्छा एक और सवाल है राफे भाई का। अब अगर वो हैश की को भी भेज देते हैं, हैश की को फेंक दिया उन्होंने, सही है? अब अगर हैश की को फेंकते हैं, अब मुझे ये बताओ हैश की को हम लोग इनक्रिप्ट किससे कर रहे थे राफे भाई? हैश की को इनक्रिप्ट किससे कर रहे थे? जल्दी जल्दी। प्राइवेट की ऑफ़ सेंडर से। अब वो प्राइवेट की अब्बा के पास फिर से नहीं आ सकती, सही है? अब जब उन्होंने वही प्राइवेट सपोज़ करते हैं अब्बा जी ने उसको हैश की को भी फेंक दिया, हैश की नहीं क्रिएट की, अब उनके पास प्राइवेट की मौजूद ही नहीं है हमजा की, सही है? तो अब वो क्या करेंगे, अपनी प्राइवेट की से उसको इनक्रिप्ट कर देंगे। अब उस हैश की को जब सेंड करेंगे, कारी साहब को पता है कि भाई मुझे इसको पब्लिक की ऑफ़ हमजा से इसको डिक्रिप्ट करना है, तो वो डिक्रिप्ट होगा ही नहीं। जब डिक्रिप्ट नहीं होगा तो वो इजीली बता सकते कि भाई ये यहाँ पे गड़बड़ हुई भी बीच में। क्लियर हुआ राफे? लेटर नहीं पढ़ सकता रयान भाई। लेटर क्यों नहीं पढ़ सकता? क्योंकि उसके पास प्राइवेट की मौजूद नहीं है, private key of the receiver मौजूद नहीं है। चलो बेहतरीन। That hash key is encrypted with sender's private key. Sender की प्राइवेट की से हम लोगों ने हैश की को इनक्रिप्ट किया। आगे लिखते हैं, सेंडर सेंड्स। अब उस समय ये नहीं पता चल सकता कि हम लोगों ने कौन सा एल्गोरिथम चूज किया है। सेंडर सेंड्स, बिल्कुल अब्दुल्ला बिल्कुल, sender sends encrypted letter, encrypted letter with hash key known as message digest. Sir hashing collision, hashing collision नहीं है इसके अंदर कॉन्सेप्ट वो। अगर पता चल जाए उसको तो हमारी हैश की वो निकाल सकता है। बिल्कुल अब्दुल समी, अगर पता चल गया तो फिर तो कॉन्सेप्ट ही खत्म हो गया आपका। Sender sends encrypted letter with hash key known as known as message digest. क्या पता चले, हैशिंग एल्गोरिथम की बात हो रही थी। अगर उसको हैशिंग एल्गोरिथम का पता चल गया ना कि इसमें फोल्डिंग इस्तेमाल हुई थी, तो फिर यहाँ पे मसला है। सेंडर सेंड्स, बिल्कुल अहमद, sender sends encrypted letter with hash key known as message digest. Receiver, receiver Abdullah हम लोगों ने तीन पढ़े ना, सही है, इस चीज़ को दिमाग में रखो, हम लोगों ने सिर्फ तीन हैशिंग एल्गोरिथम्स पढ़े। इसका ये मतलब नहीं कि आपके रियली अगर रियल एप्लीकेशन बात करें तो सिर्फ तीन ही है। अच्छा एक मिनट रुक जाओ, पहले इसको ख़त्म कर ले सवाल को, फिर तुम लोग के सवालात को देखता हूँ मैं। Receiver already has public key of public key of sender.
From the digital certificate, इसके बारे में बात करेंगे बाद में। From the digital certificate, receiver decrypts the decrypts the hash key. अच्छा, हैश की को किससे डिक्रिप्ट किया जाएगा? चैट पे जवाब। नहीं मलिक रुक जाओ अभी। हैश की को किससे डिक्रिप्ट किया जाएगा? हैश की को डिक्रिप्ट किससे किया जाएगा? पब्लिक की से। बेहतरीन, पब्लिक की, पब्लिक की, बेहतरीन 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 बेहतरीन। Receiver will decrypt the hash key with public key of sender, public key of sender. Receiver after decrypting that letter passes that letter, letter को decrypt करने के बाद उस लेटर को passes that letter to same hashing algorithm. Letter decrypt किया, लेटर डिक्रिप्ट करने के बाद सेम हैशिंग एल्गोरिथम के अंदर उसको पास किया। If decrypted hash, if decrypted hash key and new hash key, new hash key done by receiver is same, then the letter is authentic.
चलो जी, ये पूरा कॉन्सेप्ट है डिजिटल सिग्नेचर का। अब पूरा मैं समझा रहा हूँ एक दफ़ा फिर से। सेंडर ने क्या किया, उसके पास लेटर मौजूद था, एग्रीड हैशिंग एल्गोरिथम से उसको उन्होंने एक तरीके से हैश किया। हैश करने के बाद एक हैश की प्रोड्यूस की। ये हैश की जो थी वो एक तरीके से हमजा की थी, सही है। ये जो हैश की प्रोड्यूस हुई है ये हमजा ने प्रोड्यूस की है। That hash key is encrypted with sender's private key. Hamza ने अपनी प्राइवेट की से उसको इनक्रिप्ट किया। इनक्रिप्ट करने के बाद sender sends encrypted sender sends encrypted letter, letter को इनक्रिप्ट किया। लेटर को इनक्रिप्ट करने के बाद उसके साथ हैश की जो यहाँ पे प्रोड्यूस की थी उसको एक मैसेज डाइजेस्ट के फॉर्म में भेज दिया। भेजने के बाद अब जो रिसीवर साहब है हमारे, उसने क्या किया, उसके पास पहले से पब्लिक की मौजूद थी सेंडर की। पब्लिक की क्यों चाहिए? क्योंकि हम लोगों ने जो हैश की को इनक्रिप्ट किया था वो किससे किया था? By using the private key of the sender. तो उसकी पब्लिक की चाहिए होगी आपको उसको डिक्रिप्ट करने के लिए। Receiver already has public key of sender from the digital certificate. Digital certificate की मदद से उसके पास ऑलरेडी पब्लिक की मौजूद है। अब जब पब्लिक की मौजूद है, अब हम क्या करेंगे, receiver decrypts the hash key, decrypts the hash key. अब हम लोगों ने हैश की जो कि हमजा वाली थी, ये वाली जो बात हो रही है ये हमजा की बात हो रही है। यहाँ पे जो हैश की हमजा की थी उसको हम लोगों ने डिक्रिप्ट किया by using the public key of sender, सही है। सेंडर की पब्लिक की से हमने उसको डिक्रिप्ट किया। डिक्रिप्ट करने के बाद अब यहाँ पे हमारे पास हैश की मौजूद है जो कि हमजा ने भेजी थी, decrypted version. Receiver after decrypting that letter, अब हमारे हम लोगों ने क्या किया, उस लेटर को वापस से डिक्रिप्ट किया। लेटर डिक्रिप्ट करने के बाद उस लेटर को सेम हैशिंग एल्गोरिथम के अंदर, अब हमारे जो रिसीवर थे कारी साहब, उन्होंने उस सेम हैशिंग एल्गोरिथम के अंदर उसको पास किया। पास करने के बाद if decrypted hash key, decrypted hash key कौन सी बात हो रही है यहाँ पे, जो हमजा की हैश की हम लोगों ने यहाँ पे डिक्रिप्ट की थी, अगर वो hash key and new hash key done by receiver, कौन सी हैश की की बात हो रही है, after decrypting the letter passes the letter to same hashing algorithm. यहाँ पे इस स्टेप में जो हैश की प्रोड्यूस होगी उन दोनों को हम लोग कंपेयर करेंगे, अगर वो दोनों सेम होंगी, if decrypted hash key and new hash key, एक न्यू हैश की जो कि अभी हम लोगों ने लेटर को हैशिंग एल्गोरिथम में डालने के बाद रिसीव करने के बाद उसको हैशिंग एल्गोरिथम में डाला फिर से, और एक नई हैश की प्रोड्यूस की, और एक वो हैश की जो कि ऑलरेडी हम लोगों ने स्टार्टिंग के अंदर जो सेंडर ने भेजी थी, अगर वो दोनों हैश की बराबर हुई, सेम हुई, then the letter is authentic. अब कोई सवाल आप पूछ लो जो सवाल करना है। सर मुझे माइक पे सवाल पूछना है, चलो मैं खोल देता हूँ माइक, एक एक मिनट दो देता हूँ। सबका जवाब चाहिए प्लीज, कोई मसला है तो पूछ लो, छोटी सी चीज का भी मसला है तो पूछ लो। इज इट क्लियर, यस या नो, जल्दी।
बिल्कुल इरमेश, बिल्कुल बेहतरीन। बेहतरीन बेहतरीन बेहतरीन। मैं इसको इस तरीके से भी बता देता हूँ लोगों को। ये डिजिटल सिग्नेचर है। अच्छा मैं एक एक करके तुम लोगों के जवाब देता हूँ। सबसे पहला है वी हैव अहमद। अहमद, क्या सवाल है तुम्हारा? अच्छा तुम्हारा सवाल है तो मतलब सर इसमें एसिमेट्रिक वाला कॉन्सेप्ट नहीं बताना कॉज आप लिखवा नहीं रहे। तो एसिमेट्रिक वाला कॉन्सेप्ट अगर वो बोले, एक सवाल ऐसा भी आता है कि आपको एसिमेट्रिक इंक्रिप्शन और डिजिटल सिग्नेचर कंबाइन करके पूछता है तो मैं करवा दूँगा तुम लोगों को। तो डिपेंड करता है सवाल क्या चीज़ है। अगर वो सिर्फ़ डिजिटल सिग्नेचर का सवाल है तो दैट मीन्स कि आप लोगों को डिजिटल सिग्नेचर की वर्किंग बतानी है, ये वाली वर्किंग जो मैंने अभी लिखवाई है। अगर वो एसिमेट्रिक का सवाल करे तो एसिमेट्रिक की वर्किंग आएगी। अगर वो बोले एसिमेट्रिक एंड डिजिटल सिग्नेचर तो एसिमेट्रिक और डिजिटल सिग्नेचर की वर्किंग आएगी। अगर वो बोले asymmetric encryption digital signature and digital certificate तो तीनों की वर्किंग आएगी। वो मैं तीनों तुम लोगों को क्वेश्चन दिखा दूँगा। अब बात आती है अहमद तुम्हारा हो गया। अब उसके बाद अब्दुल समी। अगर कोई और सवाल फिर से तो मुझे चैट पे फिर से लिख देना, मैं ऊपर से स्टार्ट कर रहा हूँ। अब्दुल समी, मैं तुम्हारा माइक खोल रहा हूँ। समी भाई कहाँ पर हो? हाँ माइक खोल लिया, जल्दी से पूछो।
जी सर मेरा सवाल ये है कि इसमें लिखा है hash key is encrypted with the sender's private key.
बिल्कुल।
आपने में पढ़ाया था कि हैश की मतलब हम लोग जब इंक्रिप्शन करते हैं तो वो हम लोग सेंडर अप, अपनी पब्लिक की से करते हैं। इंक्रिप्शन जो होती है वो पब्लिक की से होती है जो डिक्रिप्शन होती है वो हम लोग प्राइवेट की से करते हैं। अगर डिक्रिप्शन पब्लिक की से हो रही है तो इस तरह इस तरह तो कोई भी डिक्रिप्ट कर सकता है ना।
हाँ कोई भी डिक्रिप्ट कर सकता है। कोई इससे फ़र्क नहीं पड़ रहा ना, उससे हमें फ़र्क नहीं पड़ रहा।
तो हमने इधर तो
अब सुनो, एसिमेट्रिक इंक्रिप्शन का मतलब क्या होता है? एसिमेट्रिक इंक्रिप्शन का ये मतलब नहीं है कि हम लोग पब्लिक की को इस्तेमाल करेंगे फॉर इंक्रिप्शन और प्राइवेट की को इस्तेमाल करेंगे फॉर डिक्रिप्शन। सही है? एसिमेट्रिक इंक्रिप्शन का ये मतलब बिल्कुल भी नहीं है। एसिमेट्रिक इंक्रिप्शन का मतलब ये है कि हमारे पास दो अलग अलग कीज होती हैं, one is used for encryption and other one is used for decryption. तो हम लोग इधर पब्लिक की को इस्तेमाल कर सकते हैं इनक्रिप्ट करने के लिए, तो फिर हम लोग डिक्रिप्ट कैसे करेंगे? प्राइवेट की से। और अगर हम प्राइवेट की को इस्तेमाल करेंगे तो हम उसको डिक्रिप्ट कैसे करेंगे? पब्लिक की से। ये मतलब होता है एसिमेट्रिक इंक्रिप्शन का। और हम यहाँ पे जो हैश की को इनक्रिप्ट कर रहे हैं वो हम प्राइवेट की से क्यों इनक्रिप्ट कर रहे हैं? सवाल ये आता है कि हम लोग प्राइवेट की से इनक्रिप्ट कर क्यों रहे हैं? क्योंकि प्राइवेट की एक ऐसी की है जो कि सिर्फ और सिर्फ आपके सेंडर के पास मौजूद है, वो किसी और के पास मौजूद नहीं है। तो ये हम लोग को अश्योरिटी होती है जब हम सेंडर की प्राइवेट की से उसको इनक्रिप्ट करते हैं ना, तो हमें ये अश्योरिटी होती है कि हाँ भाई ये उसी बंदे ने भेजा है, ये जो हैश की आई है ये उसी बंदे की हैश की है। समझ आई?
एक सवाल एक सवाल।
मतलब हम एक हम एक काम करते हैं कि हम हैश की कोई चेंज कर देते हैं।
हैश
हमारे अब्बा जी जो थे उन्होंने हैश की कोई चेंज कर दिया। अब हैश की को जब चेंज किया है तो हैश की को वापस से इनक्रिप्ट तो करना पड़ेगा ना।
मुझे बस इतना सा जवाब दो, हैश की को हमने चेंज कर दिया। जब वो लेटर को फेंक रहे थे अब्बा जी तो उन्होंने हैश की को भी फेंक दिया।
हम्म।
अब हैश की को जब फेंक दिया तो अब हैश की को हम लोग इनक्रिप्ट करेंगे, नई जो हैश की उन्होंने बनाई होगी उसको इनक्रिप्ट करेंगे, तो उसको इनक्रिप्ट कैसे करेंगे ये बताओ।
सर एक बार डिक्रिप्ट हो गई ना मतलब एक बार नहीं अ, वो आप बोले ना receiver decrypt the hash key with public key of sender तो के पास होती है।
डिक्रिप्ट नहीं हुई है। हम्म सही है।
तो समझे बीच में अब्बा ने बोला कि पब्लिक की तो पब्लिक है मैंने वहाँ से उसने पब्लिक की उठाई हैश की को उसने डिक्रिप्ट कर दिया।
बिल्कुल। कर दिया, डिक्रिप्ट करने से कोई फायदा नहीं हो रहा।
डिक्रिप्ट करने से क्यों फायदा नहीं हो रहा फिर मतलब इतनी मतलब हैश की क्यों हम लोग इतना मतलब
चलो उसके पास फाइव एफ आ गया है, सही है। अब्बा जी के पास ये फाइव एफ आ चुका है, डिक्रिप्ट कर चुके हैं वो, उसका फाइव एफ उनके पास आ चुका है, लेकिन उनको हैश की को देख के वो कुछ उससे आइडेंटिफाई नहीं कर सकते ना, वो ये आइडेंटिफाई नहीं कर सकते कि हम लोगों ने हैशिंग एल्गोरिथम कौन सा इस्तेमाल किया है। समझ आई?
एक सेकंड सर
डिक्रिप्ट करने से कोई फायदा नहीं हो रहा। डिक्रिप्ट करने से हम लोगों के रिसीवर एंड पे फायदा ये हो रहा है कि हमें अश्योरिटी ये है कि भाई ये हमजा ने ही हैश की भेजी है। अगर बीच में उसको कोई बंदा डिक्रिप्ट भी करता है, क्योंकि पब्लिक की तो सबके पास मौजूद है, उसको अगर कोई बंदा डिक्रिप्ट करता है और डिक्रिप्ट करने के बाद उसको साइड पे फेंक दिया हमने, साइड पे फेंकने के बाद कंटेंट चेंज किया, कंटेंट चेंज करने के बाद हमने नई हैश की क्रिएट की, अब्बा जी ने की है ए एफ। अब इस ए एफ को इनक्रिप्ट करना है वापस से। अब इनक्रिप्ट किससे करेंगे? पब्लिक की से करते हैं हमेशा, तो पब्लिक की तो उनके पास मौजूद ही नहीं है, सॉरी प्राइवेट की मौजूद ही नहीं है उनके पास। समझ आया कॉन्सेप्ट?
ये सही बात बात समझ आ गई आपकी लेकिन सर जब एक चीज मोर सेफर है हमारे लिए मतलब हैश की को हमने ऐसा खुला क्यों छोड़ा हुआ है जैसे हम लोग पहले करते हैं कि रिसीवर ऑलरेडी है
हैश की हमारे, चलो अब इसको अगर मैं पब्लिक पब्लिक की से मैं इनक्रिप्ट करता हूँ, सही है, इस चीज़ को समझो। अगर मैं यहाँ पे इस स्टेप पे, मैं समझ गया तुम्हारा सवाल क्या है। देखो अब अगर हम लोग इसको पब्लिक की से इनक्रिप्ट करते हैं, पब्लिक की किसकी, किसकी पब्लिक की, जो हम लोगों की बेसिकली सेंडर की जो पब्लिक की है उससे अगर मैं इसको इनक्रिप्ट करता हूँ, इसका मतलब क्या हुआ? एक तो सबसे बड़ा मसला ये आएगा जब इसको मैं सेंडर की सेंडर की पब्लिक की से इनक्रिप्ट करूंगा तो उसको डिक्रिप्ट करने के लिए क्या चाहिए होगा?
उसकी प्राइवेट की।
प्राइवेट की तो हो ही नहीं सकती रिसीवर के पास।
नहीं रिसीवर अपनी प्राइवेट की से करेगा ना उसको डिक्रिप्ट।
चलो अब इसको एक एक चीज़ और करते हैं, कॉन्सेप्ट बिल्कुल चेंज करता हूँ। अब अगर मैं देखो हैश की को मैं रिसीवर की पब्लिक की से इनक्रिप्ट करता हूँ, जो एसिमेट्रिक का कॉन्सेप्ट था, यही सवाल है तुम्हारा, यही सवाल है ना, रिसीवर की पब्लिक की से हम हैश की को इनक्रिप्ट करते हैं।
जी।
अब अगर मैं रिसीवर की पब्लिक की से एक हैश की को इनक्रिप्ट कर रहा हूँ, that means suppose करो ये फाइव एफ थी, इसको मैंने इनक्रिप्ट किया हुआ है आपका किससे इनक्रिप्ट किया हुआ है, by using the public key of the receiver, public key of receiver से मैंने इसको इनक्रिप्ट किया हुआ है। इसका मतलब ये है कि इसको डिक्रिप्ट कौन कर सकता है? जिसके पास इसकी प्राइवेट की मौजूद है, बिल्कुल ऐसे ही है।
प्राइवेट की।
लेकिन अब सपोज करो अब्बा जी ने क्या किया, इसको उठाया बगैर पढ़े, इसको उठा के उन्होंने साइड पे फेंक दिया।
सही है? साइड पर उन्होंने फेंक दिया। उन्होंने एक नया कंटेंट बनाया। नया कंटेंट की एक की आ रही थी ए एफ़ ए एफ़ को उन्होंने वापस से इनक्रिप्ट करना है। अब मुझे बताओ, हम लोगों ने स्टार्टिंग में किस चीज़ से इनक्रिप्ट किया था?
पब्लिक की से।
पब्लिक की से। क्या ये पब्लिक की अब्बा जी को नोन है?
जी।
अब वो क्या करेंगे, जो हमारा तीसरा बंदा जो हैकर है, वो इस हैश की को वापस से इनक्रिप्ट कर सकता है by using receivers public key.
Sir उसके लिए तो उसको पहले डिक्रिप्ट करना होगा ना इंक्रिप्ट करने के लिए।
डिक्रिप्ट नहीं कर रहे ना?
क्यों नहीं कर रहे? एक डाटा खुद ही क्रिप्ट हुए।
वही तो कॉन्सेप्ट था। देखो स्टार्टिंग में हम लोगों ने कॉन्सेप्ट सीखा क्या है? स्टार्टिंग में हम लोगों ने कॉन्सेप्ट सीखा ही है कि विदाउट डिक्रिप्टिंग हम लोग लेटर पूरा उठाते हैं। यहाँ पे देखो विदाउट डिक्रिप्टिंग यहाँ पे हम लोग डिक्रिप्ट नहीं कर रहे। हमने पूरा लेटर उठाया और हमने उसको साइड में बिन की तरफ़ फेंक दिया, बगैर पढ़े। हमने एक नया ऑर्डर क्रिएट किया, नया ऑर्डर क्रिएट करने के बाद उसको फिर सेंड कर दिया था। समझ आई?
अच्छा।
बगैर डिक्रिप्ट किए। हमने यहाँ पर डिक्रिप्शन का कॉन्सेप्ट ही नहीं है। डिक्रिप्ट हम कर ही नहीं सकते, क्योंकि एसिमेट्रिक इंक्रिप्शन इस्तेमाल हो रही है।
तो ये सर ये वाला जो इशू है ये नीचे नहीं हो सकता क्या जो अभी हमने वो यूज किया है?
तो वही सेम तो इशू है।
इसमें नहीं हो
सेम इशू है सेम इशू है।
नहीं कि जैसे वो पूरा डब्बा उठा के फेंक दे और अपना नया ऑर्डर डाल दे। ये जो अभी हम उससे पहले आपने जो लिखा हुआ था कि हम लोग इनक्रिप्ट प्राइवेट की से करेंगे सेंड और डिक्रिप्ट।
चलो। ये देखो ये देखो ये देखो ये देखो। समझ गया, फिर से, फिर समझ गया तुम्हारा सवाल। अब देखो, अब तुम कहना चाह रहे हो कि अब वापस आते हैं और यही सेम सिनेरियो अप्लाई करते हैं जो हम लोगों ने स्टार्टिंग में वर्किंग की भी थी। यही कहना चाह रहे हो?
जी।
चलो, अब हम, हमारे पास सेंडर की प्राइवेट की से हमने उसको इनक्रिप्ट किया है which is five F sender की प्राइवेट की से हमने इनक्रिप्ट किया है। अब अब्बा जी ने क्या किया, इसको भी उठाया, इसको साइड पे फेंक दिया। सही है? यहाँ पे डस्टबिन के अंदर डाल दिया उन्होंने फाइव एफ़ को। उन्होंने नया कंटेंट क्रिएट किया। नया कंटेंट क्रिएट करने के बाद उन्होंने एक नई हैशिंग की बनाई, हैश की प्रोड्यूस हुई ए एफ़ अब इसको इनक्रिप्ट करना है। इनक्रिप्ट हम लोग किससे कर रहे थे ये बताना जरा।
सेंडर की प्राइवेट की से।
क्या अब्बा जी को सेंडर की प्राइवेट की मालूम है?
नहीं।
बस कॉन्सेप्ट ही खत्म।
अच्छा अच्छा गुड हो गया सही है सर समझ आ गया।
सही है। चलो बेहतरीन। अब आते हैं नेक्स्ट सवाल पे एक एक करके। अच्छा नेक्स्ट क्वेश्चन है जी हमारे पास इरमिश का। इरमिश का जवाब आया था, मैं तुम लोगों को पढ़ के बता देता हूँ। जो हम लोगों ने चेकसम का कॉन्सेप्ट किया था ना ओ लेवल के अंदर, अगर थोड़ा बहुत याद हो तो ओ लेवल के अंदर ए एस के अंदर भी चेकसम पढ़ते हैं। तो इनिशियली एक चेकसम बंदा कैलकुलेट करता है सेंडर एंड पे और रिसीवर एंड पे भी चेकसम कैलकुलेट हो रहा होता है। दोनों चेकसम को कंपेयर करते हैं और फिर हम लोग को पता चल जाता है कि हाँ भाई ये चीज़ जो है वो डाटा सही ट्रांसफ़र हुआ है। बिल्कुल सेम सिनेरियो में एक हैशिंग एल्गोरिथम सेंडर भी करेगा, वही सेम हैशिंग एल्गोरिथम रिसीवर भी करेगा, दोनों की हैश की को कंपेयर किया जाएगा, एट दी एंड आंसर अगर सेम आएगा दैट मीन्स कोई ऑल्ट्रेशन नहीं हुई है। अब्दुल्ला कोई सवाल है तुम्हें?
उफ मेरे खुदा। अब्दुल्ला अब्दुल्ला तुम्हारे सवाल का जवाब दे रहा हूँ। सर, अब्बा को हैश की चेंज करने के लिए लेटर को डिक्रिप्ट करना होगा या नहीं? नहीं करने की ज़रूरत। पूरा लेटर उठाया, साइड पे बिन में फेंक दिया। चलो बेहतरीन, कोई और सवाल? डिक्रिप्ट करने की ज़रूरत नहीं है। बस सिर्फ़ सवालों के जवाब देने शागिल, कुछ समझाना नहीं है, अब मुझे लिखना नहीं है। और किसी को सवाल? सर लास्ट पॉइंट में कोई और सवाल है तो फिर से कर लो जल्दी से चैट पे। नहीं नहीं, एक मिनट रुक जाओ यार। लेट मी सी तहनियात सर रिसीवर डाइजेस्ट आने से पहले हैशिंग करेगा तो उसको वो अपनी वाली कंपेयर कर सकते एक सेकेंड सवाल ही नहीं समझ आया। सर रिसीवर डाइजेस्ट आने से पहले हैशिंग करेगा? नहीं डाइजेस्ट उसके पास पहले रिसीव होगा, उस डाइजेस्ट को वो डिक्रिप्ट करेगा डिक्रिप्ट करने के बाद उसको हैशिंग एल्गोरिथम के अंदर पास करेगा। सारी पड़ेगी सर इसमें क्या फ्लॉ है? फ्लॉ मतलब अब्दुल्ला कुछ पूछना चाह रहा हूँ माइक खोल दूँ? इस पूरे कॉन्सेप्ट में कोई फ्लॉ फ्लॉ बस इतना सा आ सकता है प्रॉब्लम इसमें आ सकती है, जब प्रॉब्लम आएगी, जब आपको हैशिंग एल्गोरिथम नोन हो जाएगा। इस सिनेरियो में आपकी हैकिंग पॉसिबल है कि जब वो लोग हैशिंग एल्गोरिथम को फैसला कर रहे थे ना तो उसमें आपका एक तरीके से उस वक्त उन्होंने हैकिंग करने के बाद आइडेंटिफाई कर लिया कि हैशिंग एल्गोरिथम कौन सा इस्तेमाल होगा। अगर हैशिंग एल्गोरिथम का पता चल गया, फिर तो कोई मसला ही नहीं इसको ऑल्टर करने में। सारा मुझे अपना सवाल फिर से भेजो। कॉपी पेस्ट कर लो। मिसबा बस ख़त्म ख़त्म यहीं तक है। इससे ज़्यादा पढ़ाऊँगा ना तुम लोगों को समझ नहीं आएगी। जिसका सवाल नहीं है वो जा सकता है सिर्फ़। सारा मुझे सवाल अपना फिर से भेजो। Are you still there or not हाँ है। ख़त्म हो गया बस थियोरेटिकल चीज़ें। कल ख़त्म कल ख़त्म। सर तो ये पॉसिबल तो है क्योंकि क्योंकि आपके पास लेटर तो है ना तो आप लगाते जो हैशिंग एल्गोरिथम। देखो, अब हैशिंग एल्गोरिथम एक नहीं है ना अब्दुल्ला। मसला सारा ये कि हैशिंग एल्गोरिथम एक नहीं है हमारे पास।
मैं सेंड कर देता हूँ। सर जब न्यू हैश की को डिक्रिप्टेड हैश की से कंपेयर करते हैं तो न्यू हैश की इनक्रिप्टेड फॉर्म में होती है या decrypted? New hash key new hash key तो ऑफकोर्स डिक्रिप्ट हुई है ना, उसको हमने इनक्रिप्ट कर ही नहीं रहे। जो कारी साहब अपनी हैश की खुद से प्रिपेयर कर रहे थे ना, खुद से जो हैशिंग एल्गोरिथम में डाल लेते हैं, उसको हम लोग इनक्रिप्ट कर ही नहीं रहे, तो उसको डिक्रिप्ट करने की क्या ज़रूरत है? तो वो एक तरीके से डिक्रिप्टेड फॉर्म में है ना। देखो अब्दुल्ला, फिर तो ऐसे पॉसिबिलिटीज तो बढ़ती चली जाएंगी। हाँ ये बिल्कुल सही कह रहे हो, वो तो फिर ऑप्शंस तो हैं, हैकिंग तो पॉसिबल तो है, एट दी एंड पॉसिबल तो सब चीज़ें हैं, लेकिन श्योरिटी हम लोगों को फिर भी हो जाती है बाय यूजिंग डिजिटल सिग्नेचर्स। क्या पता कौन सा हैशिंग एल्गोरिथम हुआ हुआ है, डिपेंड करता है, कंप्यूटर प्रोसेसिंग टाइम बहुत लग जाएगा इसमें हैक करने में इसको, क्योंकि हर एक एक हैशिंग एल्गोरिथम को कंपेयर करो फिर आंसर निकालो, उसमें टाइम कंज्यूमिंग है। रोक सकते हैं अगर हम कंप्यूटिंग क्वांटम क्रिप्टोग्राफी इस्तेमाल करें, वो हम पढ़ेंगे इंशाल्लाह कल। किसी को कोई सवाल जल्दी पूछ लो भाई, कोई भी सवाल। सदान देखते हैं, बताता हूँ। Abdullah Afnan sir, if sender encrypts hash key with public key of receiver, अगर सेंडर ने उसको पब्लिक की ऑफ रिसीवर से हैश की को इनक्रिप्ट किया, ठीक है। It doesn't matter if hacker throws the letter to bin, hacker will now use hashing algorithm the new letter and encrypt it again. Receiver would still know it is not from the sender because hacker and receiver will use different hashing algorithm. एक सेकेंड यार, अब्दुल्ला माइक खोल लूँ तुम्हारा? अब्दुल्ला अफनान, चलो सेट है। अब्दुल्ला मैं तुम्हारा माइक खोल लूँ। हाँ अब बोलो।
सर अगर मतलब हैकर जो है वो।
नहीं आ रही आवाज़ तुम्हारी। See, let me pause the recording.